Ram Navami पर राम की बात हो और राम प्रिय हनुमान की बात ना हो, ऐसा हो नहीं सकता है। तो हम आ चुके हैं hanumangadhi मंदिर। hanumangadhi मंदिर अयोध्या का सबसे ऊंचा मंदिर माना जाता है। आपको बता दें यहाँ पर राजा हनुमान जी विराजते हैं और यहाँ के राजा कहलाए जाते हैं। साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि आज Ram Navami का पावन अवसर है और लगातार श्रद्धालुओं की भीड़ राम मंदिर हो या हनुमान मंदिर हो, दोनों ही तरफ उमड़ रही है। यहाँ पर जो जनसंख्या है वो लगातार बढ़ती जा रही है। लगातार भक्त भगवान हनुमान के दर्शन करने के लिए आ रहे हैं। इसी के साथ तमाम पुलिस बल जो है वो भी यहाँ मौजूद है। सिक्योरिटी चाक चौबंद है। अगर इंतजाम की बात करें तो प्रशासन पूरी तरीके से अलर्ट है। किसी भी तरह की परेशानी भक्तों को ना हो, इसका भी खास ख्याल रखा जा रहा है। और अगर अब बात हम hanumangadhi मंदिर की करें तो hanumangadhi मंदिर का काफी महत्व माना जाता है। अयोध्या में राम मंदिर में दर्शन करने से पहले भक्तों की मान्यता है कि वो यहाँ आकर हनुमान जी से आज्ञा लेते हैं, जिसके बाद वो राम जी के दर्शन करते हैं। भक्त पहले hanumangadhi आते हैं, यहाँ पर प्रसाद चढ़ाते हैं, हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं और हनुमान जी के दर्शन करने के बाद राम जी के दर्शन करने के लिए उनकी जन्म स्थली पहुंचते हैं। आपको बता दें hanumangadhi में राम चाल हनुमान चालीसा का पाठ करने का भी काफी महत्व माना जाता है। ऐसी मान्यता है कि हनुमान चालीसा का पाठ जो व्यक्ति इस मंदिर में आकर करता है उसके जितने भी संकट हैं वो संकट मोचन हर लेते हैं। और साथ ही साथ मंदिर के अंदर दीवारों पर हनुमान चालीसा शुद्ध और स्पष्ट रूप में लिखी हुई है। हमने अक्सर देखा है कि हनुमान चालीसा को लेकर थोड़ा सा कंफ्यूजन जो है वो बना रहता है, तो यहाँ पर स्पष्ट रूप में और साफ शब्दों में जो है हनुमान चालीसा दीवारों पर लिखी हुई है। और मंदिर के अगर अंदर की बात करें तो बेहद ही खूबसूरत नक्काशियां जो हैं वो मंदिर के अंदर उकेरी हुई हैं। बहुत ही सुंदर मंदिर है हनुमान जी का और यहाँ पर हनुमान जी साक्षात विराजमान है, ऐसी मान्यता है। इसी के साथ आपको ये भी बता दें hanumangadhi मंदिर के आसपास जो है तमाम मिठाइयों की दुकानें भी हैं। यहाँ से भगवान हनुमान जी के लिए प्रसाद लिया जाता है और प्रसाद में बात करें तो खास तौर पर प्रसाद में बेसन के लड्डू और पेड़ा चढ़ाया जाता है। चलिए तो फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी तमाम अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए इंडिया टीवी।